इंडिया में celebrity worshiping का बहुत बड़ा कल्चर है तो आजकल जैसे जो finfluencer होते हैं वो अपनी life like उन्होंने नई गाड़ी ले ली नया घर बनवा लिया तो वो उसकी फोटोस वीडियो जालते रहते हैं और लोग उससे बहुत जल्दी influence हो जाते हैं तो जो early investor या early traders है वो देख करक और उसमें कई सारी गलतियां करते हैं जो भी करते हैं तो आपका इस पर क्या point of view है यह हम जानना चाहते हैं घर गाड़ी तो मैंने दिखाया है आप मेरे हर एक पोस्ट में गाड़ी नहीं देखोगे ना हर एक पोस्ट में घर देखोगे यह चीज़े होते हैं जो मैं मानता हूं कि नहीं पूरा होने से खुसी भी लगती है और मैं वह सेयर करना चाहता हूं जबी भी मैं कुछ चीज़े दिखाता हूं रहेट मैं make sure करत सब्सक्राइब करता हूं कि यहां पर मैं बोल दिया हूं कि आप ट्रेडिंग करो गाड़ी मिल जाएगी मैं हमेशा ही बोलता हूं कि पांच-छे साल का एफट से एक्स्ट्रा सोस अप इंकम है स्टेविलिटी है तो मैं बोलता हूं कि अगर आप यह कुस्टिन करें कि नही पास कुछ इंपरमेशन आ रही है ना यह इस सो कम्प्लीटली वर्ट्स लेस अगर आप ढूंड के निकाले हो तो आपको भूक लगी हो सही परसन है तो अगर मैं गाड़ी दिखा कि आपको आड में आ गया इसे कम्प्लीटली रॉंग कि नहीं हाँ आपकी लाइब ऐसे हो कि वैसे हो जाएगे ट्रेडिंग से मैंने यह किया ओ किया बोलने का जरूओ थी नहीं है अगर आप नहीं किया अगर किसको डूड़ना हो डूड़न के निकाल लेंगे कौन परसने उनसे सीखना है या समझना है या देखना है फॉलो करना है करे तो फस्तिंक नहीं और सेकं दीशने ही लिएंशे घाड़ी लेता चुंहunion मैंच थे और तो इतना देने के बार तो चीज सबस Was that एक होन मैं भीव से सब्केटर घ्र्फ चे और वालता चर्म सत्सक्ता को कि मैंने गाड़ी दिखा रहर हो तो आप ना इतना पर हमाध की एक एक मैंने पैसा कमा लिए उसका लोगों को समझ में आ जाएगा मैंने गाड़ी खरीद है इंडिया में गाड़ी चलाना सबसे ज्यादा डिपिवर्ट है मेरे फॉलवर्स बिलीबरी वाले भी है वह चाहते हैं कि नहीं बात करना और में ट्राफिक में उतर के बात भी नहीं कर सकत होता तो ओना मुझे खुद को गिल्टी फिल होता है कि वाया डिट इस लेकिन होता है ना सपना होता है तो पुरा मैंने उस वीडियो पी बताया था जिसे किने इट से पॉइंटलेस वर्थलेस स्टिल सपना ही क्या कर सकते हैं मैंने यह बता और पांच शे साल का एफ़र्स गाइडन्स नहीं है मैं गला जगा पो फॉलो कर रहा हूं यह रूल आप लिख लो अगर आपके पास इंफोर्मेशन आया है कोई फोन करके बोल रहा है कि आपके पास दिमांड एकाउंट है तो समझ जाना कि नहीं वहां पर आपका कटने वाला है में दूर हो भाई मैं एक सब लोग बना रहे हैं देखो सीखो और रॉकेट साइं डूढने जाओंगे तो इन नमबर जगा जाओंगे तो इस ऑलेज बेटर कि नहीं गाड़ी घर यह एक पॉइंट तक ठीक है उसके बाद करोगी भी क्या तो मेक शूर कि नहीं अगर आपको वर्थ लग रहा है ठीक कि यह देखकर अगर आप स्टार्ट कियोंकि मैंने तो नहीं देखा था यह मिल सकता है जस्ट मतलब काम करते के और आता गया तो बस मुझे अच्छा लगता है कि अगर अगर टुभी में जब ट्रेडिंग स्टार्ट किया था ना मैं हमें से मानता था कौन एक ऐसा परसन है जो ट्रेडिंग सच में करता है मुझे दिखाए करते हुए एक साल का में देख़ू इतना बनता है वेसे इंवेश्टर लोग बताते हैं लोग बन रहा है तो मेरा प्लानिंग था तो इसके लिए मतलब जबी भी में कुछ खरीदा हूं और आप ढूंड के निकाल दस पोस् कर रहें नहीं मेरा काम हो नहीं है मेरा काम ही कि नहीं इस पाट अफ लाइफ मुझे अच्छा लगा एंड कुछ ओडियंस ऐसे हैं जो जानते हैं मेरा स्टूटी फंट सब्सक्राइड और यह कर रहा है तो फिर वह नॉट कर रहा है तो इसका मतलब वह आपको गाड़ी इसलि ठीक है ना तभी वह दिखार आपको घड़ी कि अगले साल और बड़ी चीज़ सो मुझे स्पांसर करो ठीक है अब जैसे इन्हों ने बोला कि कई लोग को इंस्पायर करना होता है वैसे मैं तो एक चीज मानता हूं हमारे देश में नहीं करने चीए एक तो इंकम टेक्स वा इसके लिए और मेरी दो ख्याड लाइफ की एक पॉलिसी रही है मैं तो कभी अपनी पर्सनल लाइफ डालता ही नहीं सोचल मेडिया तो मतलब मेरा तो एक मेरी वाइफ ने वो कुछ पोस्त डाली ती शाइद इंस्टाग्राम पर उससे उठाके किसी ने मेरा पूरी जनम प मेरी पर्सनल लाइफ है मैंने क्या घर खरीदा क्या गाड़ी खरीदी क्या ने खरीदा वो मेरे लिए किसी और को बताने की ज़रुवत नहीं है हाँ जैसा आपने बोला क्वेश्चन लेकिन आपका जैन्वेन है आधिंग पोस्त देखके आपको समझ में आ जाए कि वो गा एकाद लोग ना मतलब उसमें हर फीड में खराब लोग भी जुड़ेंगे बहुत टाफ होता है डिसाइड करना अभी क्या होता है कि काफी फिल्फुलेंसर क्या करते हैं आके बोलता है कि यह रेक्मेंडेशन नहीं अरे आपने पूरा थीसे बना दिया है वो रेक्मेंडे रखी आपका हो है को लिधे वह रेक्मेंडे पैसा अपका आपको फ्राजट के कोई और निया चली चोटा सा गलती होता है हर जेग हम लोग बोलते है रिटल इनुसेंट अंज लिटल इनुसेंट अरे यह लाइन तोड़ा क्या चेंज हो ना चाँ तो वह जाएगा बार न दस लोग को बेच के खाए रहे हैं वेन कम स्टॉक मार्केट ना ही बिकेम ग्रीडी यह और से बिकेम ग्रीडी तो हमको बार-बार यह पोटरेट करना चाहिए कि नहीं कोई आपके से डालके पैसा नहीं लेका इसे और बोल रहा है इसे रेट फ्लैग पैसा दो मैं आपको रिटन बन रहा है आओ मैं आपको सिछार प्लाग आपको अंडेस्टूट देखतें अगर यह एक बार ना ऑडियूं समझ गया कि ने कहां गलती हो रहा है तो फिर वो ना उस जगा फसेगाने तो यह आपको समझना है कि कोई इनुसेंट नहीं इस तक ग्रीट थॉट्स की नहीं आपको जल्दी पैसा चाहिए कौन जल्दी बता रहा है कोई बता रहा है कि एक दिन का 10 लाग बन रहा है कोई 50 लाग चलो उसके पास चले जाते हैं यह आप तो अंडर इवर्टिंग इन दा मार्के थोड़ा वाट चलता है उसारा आपको फ्री में वेलबल हो जाएगा आपके बस टाइब नहीं है आपको जल्दी पैसा चाहिए आपको पूरा हैंडोल चाहिए आपको सारे चीज़ तो भाई फिर आप फसने वाले हो अलग अलग तरीके से स्क जरूरी है क्योंकि कोई कुछ भी बोल के चला जाता है वीडियो देखता था यह स्टॉक को रातों का आज खरिद लो कल तीन गुना हो रहा है यह स्ट्रेट्मेंट कैसे होगा अगर कोई सच में पैसा कमा ही नो किने एक स्टॉक में पैसा नहीं बनता है तो रिक्स मैनेजम निया चैनल खोलो निया फिर बाते कर दो इनिसली कॉन देख रहा है यही चल रहा है तो मेक शुर किने आप इनोसेंट नहीं हो यह अट्रा साल के बाद आपका एकाउंट कुला है यू आर वेरी गृडिक तो इसको कांट्रोल किये तो बाकी काम हो गया ब्रीडिक इसकी कार अगर कोई एक इंडिविज्वल दुबई जाकर रोल्स रोडिक खरीद रहा है और उसका डाल रहा है और उसके अगेंस वो आप से ही एक्षप कर रहा है कि आप उनके ऑ्प्शन वक्षॉप अटैंड करोंगे और अचार्जिंग हैवीजारी तो यह जो शो आप जो सिफ गाडी तक्सीम इतनी है लेट मी ब्रीफ विट वन एक्जम्पल ये शोओ आजकल थोड़ा सा नॉलेज शोओ अप में भी टरन हो रहा है जो एक एक सर्टन कंटेंट जिसको हम बोल सकते हैं वारल कंटेंट बनाकर कोट करके की पारेक साब ने ये करा या फिर भार्षद महता ने ये करा उनको कोट करके देयार जस्त गैधरिंग फ्यू फॉल्वर्वर्स जब आप उनका डिग्री ऑफ जनूननेस चेक करने जाओग you need to identify the degree of genuineness की कौन कितना genuine है जैसे सर ने बताया की you need to identify कि अगर किसी का 10 post आ रहा है दस tweet आ रहा है या LinkedIn पर post आ रहा है तो you need to identify कि उसमें से उनका degree of genuineness कितना कितना वो subjective बात कर रहे हैं या फिर कितना अपना luxury living जो है वो बता रहे हैं तो you need to identify that और अगर आपको इस gimmick से बचना है तो you should you should allocate some time कि हम at least कुछ एक साल या दो साल किसी एक individual को या analyst को हम दें जिसके उपर कुछ conclude करने से पहले at least इतना एक reasonable time आपको देना चाहिए तो this is basically a gimmick मैंने आपको दो prime example दिये इन दो prime example से आप समझ सकते हैं कि industry में कितना बड़ा gimmick चल रहा है there have been many individuals who are selling their option workshops or derivative workshops there is one individual मैं नाम तो कूट नहीं कर पाऊंगा उनकी workshop में I get to know कि पंदरा साल के kids होते हैं या फिर पैसट सतर साल की महिला या होती है oh they raise their hands and come over stage और वो बताते हैं live screen पर कि I have that position and I have minted that much amount like so you need to identify कि उसमें उनका degree of genuineness कितना है उससे और आप जो perceived कर रहे हो उसमें आपका degree of admiration जो है वो कब तक है और किस extent तक है अभी जब तक आप किसी एक individual को reasonable time नहीं दोगे so you cannot conclude in span of two month और three month आपने दस फोटो दस गाड़ी के फोटो देखके conclude कर लिया कि इनना पैसा बनाया है और वो workshop पटेंड करना है तो ultimately क्या होगा उसके मुकादर बहुत ही लॉसी होगा लेकि एक चीज है वैसे इसमें बुरा ही नहीं है अल्तिमेटली अब लोग कहेंगे कि अगर आप इतनी इच्छी ट्रेडिंग कर सकते हैं तो फिर खुद कुनी पैसा बना लेते हैं अब कई लोग हैं आप जैसे कहेंगे कोई जैसे कोच है अब हो सकता हो खुद अच्छा प्लेयर ना हो लेकिन अच्छा कोच हो सकता है ऐसे कई लोग हैं जो हो सकता है कि खुद अच्छे ट्रेडर ना हो लेकिन अच्छे कोच हो सकते हैं बट वो ट्रांस्पेरिंसी से बताते नहीं है एक्जाक्ली हम ट्रेडिंग नहीं कर कि यह हमसे तो नहीं हो पाई लेकिन आपको सिखा सब्सक्राइब कि आपको इंफुलेंसर बनते हो लोग आपको पूछते रहें कि कैसे करते हैं कि आपको पूछने में क्यों बता हूं आप चार्ज करने लगते हो बट देरी सटन पॉइंट आप जिस दिन आप इसको बिजने इस से ज्यादा में लेवी नहीं सकता और में क्लाशेस बंद कर दिया ओफलाइन डू टू इस रेजन और में पचास जार एक लाग क्यों देना है इतना पैसा अगर आपको एक लाग दस-दस बार परसेंट में डिवाइड कि दस बार गलती कि दस बार से आप ज्यादा सीख अगर कोई ट्रेनर सब लोगों को एक लेवल पर देख रहा है देन सिखा सकता है लेकिन अगर पैसे के हिसाब से अगर बढ़ता किया तो फिर आपको समझ है तो देना ही कि में नहीं मिल रहा है कंटेंट कोई rocket site बना के मेरे को एक परसन ने चांद चंदर इधर उदर होने से पैसा बन रहा है मंगल क्राइब है अगर बन रहा है तो तो कुछ तो है लोचा क्यों कि लोग यहां से बोरों गे कुछ निया चीज़े चाहिए तो लोग और आप चल और स्टार्ट करते हैं अगर आग बंद करें वो लोगे कल मूव करेगा गलत होंगे पर सो दिन फिर करेक्ट होगी अप इससे मार्केट जाएगा ही जाएगा जाएगा एक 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 बंदे ने क्या किया उसने एक डेटाबेस खरीदा लोगों का एक मिल्यों का डेटाबेस खरीगा और एक मिल्यों लोगों को ऊसने वेल लिखा कि कल स्टोक मार्केट ऊपर जाएगा अब ऑबたいकित अब श्कले मार्क्रीच नीचे गया उत्यवेडर्ट जुआएगा वेल्यों इक techno ब्वेड़ा उपर जाएगा उनको उपर जाएगा इसने अगर अगर आपके नीचे गया तो बाकी आपको बेचा आज मार्केट नीचे जाएगा तो ऐसे करके फाइनली रिच अ स्टेज वेर कुल मिला के 25,000 लोगों को 20 या 25 दिन तक लगातार उसकी सही इंफरमेशन गहीं उन 25,000 लोगों को लगा कि क्या जीनियस आदेगा रोज मतलब इसका मार्केट का जो प्रेडिक्शन रोज सही रहा है उसके बाद अगले दिन उसने लिखा कि यहां से मेरी फ्री सर्विस बंद है आपकर आपको चाहिए तो मेरा वन टाइम फ्री से एक निउसलेटर का यह हजार डॉलर मुझे पे कर देगे अब बीस हजार लो तो फ्री कॉल मतलब उनको ही पता है सही होगा नहीं होगा जिसका करेट वह अपने से कॉल करके भाई हां इसका सही है एक लाक लगाता तो एक क्रोड़ हो जाता है जो हो जाता है चीजे बिजनेस कर दिये